हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको इस तरीके की कोने वाली लेस में बताऊंगा कि किस तरीके से आप चाक में लगा सकते हैं। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है और इस तरीके की लेस को हम आपको बताएंगे गुम किस तरीके से लगानी है। तो एक ही बार में दोस्तों आप ये सीख जाएंगे और छोटी सी वीडियो आप इस वीडियो को एंड तक देख लेना। तो देखिए यहाँ पे एक कमीज है जो मैंने यहाँ पे बनाई हुई है, ठीक है। ये हिप वाली साइड है, शायद आपको नजर ना आए, डार्क है भाई, दिखा देना। ये वाला सिलाई का हिस्सा है दोनों तरफ, ठीक है, और ये आपका ओपन वाला हिस्सा। तो चाक में ज़्यादातर ये लगती है, तो मैं एक तरफ आपको लगा के दिखाऊंगा, सेकंड तरफ आपको वैसे ही लगा लेना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से देखना, ये नीचे चाक के कट हैं, ठीक है। इसको हमें सिंपली क्या करना है दोस्तों, इस तरीके से पकड़ना है और जहाँ से हमारी हिप है इस तरफ से इसको ऐसे पकड़ के रख लेना है। तो ये ऑटोमेटिक जो है ना आपका बैठ जाएगा फिनिशिंग के साथ। देखिए बैठ गया। अब आपको यहाँ क्या करना है, निशान उठा लो या तो चौक से, तो मैं यहाँ प्रेस का इस्तेमाल करूँगा। ये देखिए मैंने दोस्तों यहाँ लगा ली प्रेस। इस तरीके से आपको यहाँ प्रेस लगा लेनी है। तो मैंने यहाँ पे प्रेस लगा ली, यहाँ पे देखिए क्रीज का निशान उठ गया। छोटी सी वीडियो है, एंड तक देखना, आपको एक बार में लगानी आ जाएगी फिनिशिंग के साथ। अब दूसरी तरफ वाले को भी क्या करना है दोस्तों, इसको मैं अब ऐसे हटा लेता हूँ। सिंगल को भी आप ऐसे पलट सकते हो, देखिए ऐसे करके नीचे वाला जो कट लगा रखा है चाक फोल्ड का, इसको आपको ऐसे रखना है। यहाँ पे मैंने कट लगाया हुआ, जितना हमें चाक फोल्ड करना होता है उतना। अब मैं यहाँ पर प्रेस लगा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर भी जो है निशान उठ गया, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये जो गैपिंग है यहाँ पर, ये वाली जो यहाँ पे गैपिंग है दोस्तों, यहाँ पर भी फिनिशिंग होनी ज़रूरी है। तो यहाँ पे प्रेस लग के देखिए साफ़ है, ऐसा ना हो कि यहाँ झोल पड़ जाए, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। अब आपको ये कैसे लेस लगानी है, तो चलिए मशीन पर आपको ये लगा के मैं दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों आपको बहुत ही ध्यान से देखना होगा, मैं आपको आसानी करने के लिए निशान लगा देता हूँ। ये जो निशान है दोस्तों ये क्रीज है जहाँ से हमारा चाक फोल्ड होगा, इस चीज़ का ध्यान रखना। अब आपको लेस की तरफ ध्यान देना है। तो ये देखिए यहाँ से बिल्कुल फिनिशिंग दिख रही है और इस साइड से आपका ये ऐसे दिख रहा है, यानी ये उल्टी साइड है। तो हमें क्या करना है, सीधी वाली जो साइड है इसको हमें ऐसे लेना है और सिर्फ जो कोने वाले हिस्सा है, ये कोना हमें बाहर दिखाना है। तो हमें क्या करना होगा, इसको हम ऐसे रखेंगे इस क्रीज पे कोने को, ठीक है, ऐसे। अब देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं एक सिलाई यहाँ पे लगा लेता हूँ इस तरीके से और इसको यहाँ पे जमा लेता हूँ। एक्सपर्ट होते हैं, जैसे मैं अगर लगाना चाहूँ, मैं एक बार में भी दोस्तों इसे एक सिलाई से फोल्ड कर सकता हूँ, लेकिन हमें ऐसे नहीं करना, आपको सिखाना है, इसलिए मैं इसे आराम से देखिए इसको ऐसे पकड़ रहा हूँ, ना इसे ज़्यादा खींचना है ना कुछ, बस आराम से रखें और इस पर सिलाई लगा के इसको रोक लें। देखिए मैं यहाँ लगा के एक सिलाई इसे रोक लेता हूँ। अब जब ये रुक जाएगी तो मैं आपको बताऊँगा क्या करना होगा। तो ध्यान से देखें, इसको एक बराबर ऐसे रखें, ठीक है, बिल्कुल क्रीज से क्रीज मिलाकर, और फलकना नहीं चाहिए बिल्कुल भी, आराम से इसको ऐसे रख के दोस्तों सिलाई लगा लें। और एक चीज़ का दोस्तों याद रखें, आप प्रेस वगैरह जो भी करना है साफ़ कर लें पहले से चाक, क्योंकि इसके बाद दोस्तों इसके ऊपर ना प्रेस नहीं लगनी चाहिए, इसमें प्लास्टिक की तार होती है, वरना लेस सुकड़ जाएगी और फिर आपके चाक में झोल आ जाएगी। तो इस चीज़ का आपको ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगाते हुए इसको कंगूरे वाली लेस कह सकते हैं हम, ठीक है। मैं इसको आराम से जो है सेट करता जाता हूँ।
अब दोस्तों यहाँ पे देखिए चाक एंड है, मैं आपको निशान लगा के दिखा रहा हूँ, ये चाक एंड है यहाँ पर। तो हम इससे तकरीबन एक इंच ऊपर तक दोस्तों इसको रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखेंगे। आप ऊपर भी रख सकते हो, बस इसको यहाँ तक रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें लगानी है सिलाई। अब यहाँ पे ऐसे हटा के इसको यहाँ कट कर लेंगे। ध्यान से देखना दोस्तों, अभी तो हमारे ये ऐसी लगी है, अब आप इसको ऐसे पलटेंगे तो देखिए ऑटोमेटिक आपकी यहाँ पे इस तरीके से दिख जाएगा। अब दोस्तों हमें करना क्या है, देखिए यहाँ पर अब हमें इसको ऐसे लेना है, ठीक है। ऐसे लेने के बाद इसको आराम से ऐसे पलटें। और याद रखें दोस्तों, जब इस तरीके की लेस लगाएं तो इसके मार्जिन को आप थोड़ा बढ़ा लें। जैसे मैंने डेढ़ इंच का मार्जिन रखता हूँ तो इसे आप दो इंच कर लें, तो क्योंकि फोल्ड करने का काफ़ी पतला हो जाएगा चाक। तो देखिए मैं एक बार इसे ऐसे फोल्ड कर रहा हूँ, फिर दोबारा से इसको ऐसे करके दोस्तों अब रखूँगा इसके इतना जितना हमें दिखाना है। पहले हमने सिलाई यहाँ लगाई थी, अब दोस्तों यहाँ पे रखेंगे, ठीक है, इस तरीके से आप ध्यान से देख सकते हैं। और अब मैं लगा रहा हूँ दोस्तों इस पर सिलाई, ये देखिए ऐसे इसको ऐसे पकड़ना है और भाई बिल्कुल क्लियर दिख रहा है ना, हाँ ऐसे ही दिखाना है, क्योंकि ये देखिए ऐसे रखना। आप देखिए कितना बेहतरीन जो है इस तरीके से दोस्तों आपका ये कंगूरे पे आएगी सिलाई। तो देखिए ऐसे रखना है और इस तरीके से सिलाई लगानी है। बस इसके अंदर आपको ऐसे फोल्ड करते जाना है, इस पे किनारे पे ऐसे रखते जाना है और ये सिलाई लगानी है। अब दोस्तों वैसे तो ये ट्रेंड में काफ़ी है, तो काफ़ी लोगों को इसको लगाने का जो सही तरीका है नहीं पता होता। वैसे तो आप कच्ची लब से भी लगा सकते हो, लेकिन पक्की लगाएंगे तो उससे फिनिशिंग अच्छी आती है। अब देखिए मैंने सिंपल क्या करा, पहले इसको रोक लिया, ठीक है, फिर उसके बाद सिलाई लगा रहा हूँ। एक्सपर्ट लोग क्या करते हैं कि एक ही सिलाई में दोस्तों दोनों चीज़ अटैच कर लेते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है इतने साल से काम कर रहे हैं तो उनको कुछ ना कुछ अनुभव होता है, ठीक है। अब जैसे मैं भी इसे लगा सकता था, लेकिन मेरे ऐसा नहीं है कि मैं मेरे से गलती नहीं होती, मैं आपको बताऊँगा इसमें मेरे से गलती हो चुकी है, आपको अभी दिखाता हूँ क्या गलती है। तो देखिए यहाँ तक आ गए, यहाँ तक आने का हल्का पक्का करा और इसको यहीं से ऐसे उतार दो, धागे को कर लो cutting. तो दोस्तों देखिए एक तरफ ये लग चुका, सेकंड तरफ जब आप लगाएंगे तो इसको ऐसे रखेंगे और अब ऊपर की तरफ से दोस्तों आपको लेस रखते हुए नीचे की तरफ जाना और सेम पलट लेना है। तो इस तरीके से दोस्तों आपका लग जाएगा। अब देखिए मेरे से जो गलती हुई है ध्यान से देखें, इसकी क्रीज दोस्तों ये है, ठीक है, और यहाँ पे क्रीज से देखिए एक एक सूत यहाँ पे छूट गया और ये कहाँ तक छूटा है दोस्तों, बस यहाँ तक छूटा, उसके बाद बिल्कुल परफेक्ट लगी है। तो ऐसा नहीं है कि मैं ही परफेक्ट हूँ, मेरे से भी गलतियाँ होती हैं। अब इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको ऐसे करके प्रेस लगा के इसे फिनिशिंग कर लेंगे और ये बिल्कुल इक्वल आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर दूसरी तरफ भी जो है मतलब लेस लगा लेता हूँ, फिर आपको दोनों की लुक दिखाता हूँ, इसकी लुक कितनी अमेजिंग आती है।
तो देखिए दोस्तों, मैंने इसे प्रेस से साफ़ कर लिया और मेरी है स्टीम प्रेस। तो स्टीम प्रेस में जो नीचे बूट होता है ना, इसका फ़ायदा ये है कि इस जैसी लेस को अगर हम प्रेस लगाते भी हैं ना तो ये सुकड़ती नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ज़्यादा ही गर्म लगा दें, तो स्टीम प्रेस का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है ये। और देखिए अब मैंने यहाँ पे कर दिया। अब ये जो चाक है, इधर आप कच्ची सिलाई डाल के यहाँ तुरपाई कर दो, आपका चाक बन जाएगा। और आप चाक देखिए दोस्तों, ये आपकी गुम लेस लगी है, ठीक है। और जब ये इस तरीके से होगा तो आप देखिए इसकी फिनिशिंग देखें दोस्तों, आप इसकी फिनिशिंग देख रहे हैं। ये इस तरीके के दोस्तों आजकल बहुत ज़्यादा जो है ट्रेंड में है। तो कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं तो आपको फिनिशिंग से लगाने का तरीका हमें सिखाना होता है। तो मैं एक बार इसे सही से रख के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये जो लेस आपको मैंने जैसे बताई है ना, अगर आप इस तरीके से करेंगे, ठीक है, ये तो पुरानी कमीज थी, मैंने मार्जिन कम करा था। अगर आप मार्जिन थोड़ा ज़्यादा रखेंगे तो नीचे यहाँ का जो चाक है थोड़ा चौड़ा आएगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। तो इस तरीके से दोस्तों सिर्फ चाकू में लग रहा है। अभी जो हम करते हैं किसी किसी जगह पे घेरे में भी लेते हैं, तो अपनी अपनी चॉइस है। अगर आपको घेरे में लगाना है तो घेरा फोल्ड करके उस पर भी लगा सकते हो हम, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों इस तरीके की आपकी यहाँ पे लुक आएगी पूरी। ये देखिए गुम, आप इसे कच्ची भी लगा सकते हो, पहले फोल्ड कर लो पूरा, फिर एक ही बार में दोस्तों यहाँ से लगाना स्टार्ट करो, एक ही सिलाई में पूरी लगा दो, ऊपर एक सिलाई दिखेगी। लेकिन यहाँ पे आप देखें ये गुम है और आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये चाक में कंगूरे वाली लेस की tips कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको और भी सिलाई की कोई ऐसी tips जाननी हो, जैसे आपको परेशानी काफ़ी ज़्यादा आती है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना, हम आपके कमेंट को नोट करके उसके ऊपर वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। और दोस्तों अगर आप हमारे से पेपर cutting मंगवाना चाहते हैं, जिसमें आपको कमीज़ के, सूट के, पैंट के, ब्लाउज के हर तरीके के पेपर मिलेंगे, तो उस स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज या कॉल करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। Thank you for watching.